बुद्धं शरणं गच्छामि। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों। history की क्लास में एक बार फिर आपका स्वागत है और आज हम पढ़ने जा रहे हैं बौद्ध धर्म के बारे में। दुनिया में शांति स्थापित करने का मार्ग बताया है इस धर्म ने, और इस धर्म के, इस संप्रदाय के जो संस्थापक हैं वो है महात्मा बुद्ध। बुद्ध का अर्थ होता है ज्ञानी व्यक्ति, और ये धर्म भारत से निकला हुआ सबसे प्राचीन धर्म जो है उनमें से एक है। और भारत के बाद ये भारत के आसपास यानी एशिया महाद्वीप के अंदर ये फैला। ये भी आप ध्यान रखिएगा, भारत के साथ साथ बाद में ये चीन के अंदर, कोरिया के अंदर, जापान के अंदर, श्रीलंका के अंदर, इधर म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया, जो इन देशों के अंदर भी बौद्ध धर्म है धीरे धीरे बहुत फैला। आज भारत ने भले इस धर्म को भुला दिया है, लेकिन ये इन देशों का प्रमुख धर्म है, वो बना हुआ है, एक साइंटिफिक धर्म। चलिएगा, अब हम बात करेंगे इस धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध के बारे में। और चैप्टर को हम टॉपिक वाइज स्टार्ट करें उससे पहले बुद्ध के जन्म से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं आपके नॉलेज के लिए, वो शेयर करना चाहूंगा। बुद्ध के पिता का नाम था शुद्धोधन, माता का नाम था माया देवी। जब माया देवी गर्भवती होती है तो एक रात उनको सपना आता है और सपने में ये दिखता है उनको भी एक छह सूंड का हाथी है, वो उनके गर्भ के अंदर प्रवेश कर रहा है और पहले अनुमति मांगता है भी मैं अपने अंतिम रूप के रूप में आपके गर्भ से जन्म लेना चाहता हूं, क्या आप मेरी मां बनना स्वीकार करेंगी? और सपने में ही माया देवी उसकी अनुमति प्रदान करती है और अचानक सपना टूट जाता है। और सपना टूटने के बाद, जागने के बाद तुरंत अपने पति शुद्धोधन को अपना सपना बताती है। अब शुद्धोधन भी चिंतित हो गए भी गर्भावस्था के अंदर एक सपना आया है, भी इसका क्या मतलब है। उन्होंने सभा बुलाई, ब्राह्मणों को आमंत्रित किया और उस सपने के बारे में बताया। तब ब्राह्मणों ने कहा यह बड़ा ही शुभ संकेत है, सबसे बड़ी बात तो आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी, और एक संशय यह है, या तो वो एक महान राजा बनेगा और या फिर एक महान सन्यासी बनेगा। माया देवी और शुद्धोधन सुनकर अजीब सा लगा उनको भी, ये क्या है, एक डर पैदा हो गया मां बाप के बीच। फिर भी उन्होंने सोचा भी पॉजिटिव सोच लेते हैं, हो सकता है राजा ही बने। तो उसके बाद माया देवी पांच ईसा पूर्व के अंदर सिद्धार्थ को जन्म देती है। महात्मा बुद्ध तो बाद में बने, उससे पहले बचपन का जो उनका नाम था वो था सिद्धार्थ। और जन्म कहाँ हुआ? जन्म हुआ इनका लुम्बिनी वन में, क्योंकि माया देवी के पीहर में यह परंपरा थी भी पहला बेटा है वो पीहर में ही जन्म है वो दिया जाता है। तो ये अपने पति की अनुमति लेकर लुम्बी यानी नेपाल की तरफ अपने जो पीहर था वहां चल चल पड़ती है और रास्ते के अंदर ही प्रसव पीड़ा होती है और लुम्बिनी वन के अंदर ही ये सिद्धार्थ को जन्म देती है। और उसके साथ ही और उनका जो स्वास्थ्य है वो भी खराब हो जाता है। और सात दिन बाद जब वो अपनी अंतिम स्टेज पर थी तो अपनी बहन और शुद्धोधन का शुद्धोधन की दूसरी पत्नी प्रजापति गौतमी को अपने पास बुलाती है और ये कहती है भी मैं तो मेरे बेटे को राजा बनते हुए शायद नहीं देख पाऊंगी, अब मेरे पास इतना समय नहीं है बहन, अब प्रजापति गौतमी तुझे ही सिद्धार्थ को पालना है, ये जिम्मेदारी अब तेरी है। और इसके साथ ही माया देवी का जो देहांत है वो हो जाता है। धीरे धीरे वक्त गुजरता जाता है और 16 वर्ष की उम्र में सिद्धार्थ की शादी कर दी जाती है और पत्नी का नाम था यशोधरा। एक पुत्र की प्राप्ति होती है और उस पुत्र का नाम था राहुल। उसके बाद में उनतीस साल की उम्र में जो सिद्धार्थ है वो घर छोड़ देते हैं और इसके छह साल बाद 35 साल की उम्र में उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है और 80 साल की उम्र में वो निर्वाण मोक्ष को प्राप्त है वो करते हैं, यानी शरीर छोड़ देते हैं। तो ये सिद्धार्थ यानी महात्मा बुद्ध से जुड़ी हुई कुछ रोचक बातें थी। अब हम हमारे प्लस टू के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो बातें हैं उन पर गौर कर लेते हैं और ये सारी बातें अब आपके लिए बहुत फायदेमंद है, वो होने वाली है। तो चलिए पहला प्रश्न हो जाता है महात्मा बुद्ध का जीवन परिचय है वो बताइए। तो सबसे पहला बात तो इसके अंदर यही आ जाती है भी बौद्ध धर्म के संस्थापक थे महात्मा बुद्ध और इनका संबंध किस कुल से था? वो था शाक्य कुल से, यानी ये शाक्य गण से संबंधित थे। आपको याद आ रहा होगा महाजनपद, महाजनपदों में कुछ गण और संघ ऐसे थे वहां किसी एक राजा का नहीं बल्कि एक समूह का अधिकार होता था। उसी के अंदर शाक्य गण से संबंधित थे महात्मा बुद्ध। इनका बचपन का नाम जैसे कि हमने जान लिया पहले ही सिद्धार्थ था और इनके पूरे नाम की अगर हम बात करें तो लिखेंगे सिद्धार्थ गौतम। सिद्धार्थ गौतम पूरा नाम ये है इनका, सिद्धार्थ बचपन का। और गौतम क्या है? गौतम इनकी गोत्र का नाम है। और जन्म स्थान आपको बताया लुम्बिनी, जो कि कहां पर है वर्तमान में? नेपाल के अंदर है। और इनको ज्ञान प्राप्त कहां हुआ? वो हुआ बोध गया में। और बोध गया कहां पर है वर्तमान में? बिहार स्टेट के अंदर है बोध गया।
ये लुम्बिनी है वो नेपाल में है। और ज्ञान प्राप्ति के बाद में अपना पहला जो उपदेश दिया वो जगह थी सारनाथ, और ये कहां पर है? यूपी के अंदर। सारनाथ है वो यूपी के अंदर है। और मोक्ष यानी निर्वाण की जो प्राप्ति हुई वो जगह है कुशीनगर, और ये भी कहां है? उत्तर प्रदेश के अंदर ही है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल है ये। जन्म कहाँ हुआ? लुम्बिनी में हुआ। ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? बोध गया में। उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में। और उपदेश किन को दिया? अपने पांच ब्राह्मण मित्रों को इन्होंने अपना पहला उपदेश है वो दिया था। निर्वाण मोक्ष की प्राप्ति हुई कुशीनगर में। ये उनके जीवन से जुड़े हुए महत्वपूर्ण स्थान हैं जिनको आपको अच्छे से दिमाग में सेट कर लेना है। और सबसे बड़ी एक रोचक बात और है, जब जन्म हुआ उस दिन भी वैशाख की पूर्णिमा थी अपने हिंदी महीनों के अनुसार। जब ज्ञान प्राप्त हुआ उस दिन भी वैशाख पूर्णिमा थी, और निर्वाण प्राप्त हुआ उस दिन भी वैशाख पूर्णिमा थी। इसलिए वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा के रूप में, बुद्ध के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो बुद्ध के जीवन से जुड़ी ये सारी जगह बाद में पवित्र स्थल है वो बन गई। और इन जगहों के ऊपर बुद्ध से जुड़े हुए कुछ अवशेष यानी उनकी जो अस्थियां थी या उनके द्वारा कोई भी सामान जो प्रयुक्त किया जाता था वो किसी टीले पर गाड़ दिया जाता था, और उन टीलों को कहा जाता था स्तूप। और इन्हें कभी-कभी चैत्य शब्द है वो भी इसके लिए यूज होता है। तो आगे चलकर हम अगली जो हमारी क्लास होगी उसके अंदर हम स्तूप के बारे में भी जानेंगे। आपको याद आ रहा होगा इस चैप्टर की शुरुआत भी हमने सांची के स्तूप से की थी। फिर एक बार स्तूप का जिक्र आएगा और अगली वीडियो क्लास में फिर हम स्तूप के बारे में जानेंगे भी कौन इनको बनाता था, इनकी संरचना किस प्रकार की होती थी, उन चीजों को भी जान लेंगे। यहां हमने ये जान लिया भी महात्मा बुद्ध यानी सिद्धार्थ गौतम से जुड़े हुए ये महत्वपूर्ण जो स्थल है वो पवित्र हो, हो गए और इनसे जुड़ी हुई चीजें टीलों में गाड़ दी जाती थी और उन्हें स्तूप या चैत्य है वो कहा जाता था। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो notes फॉर्म में आप इनको उतार सकते हो। चलिए अब बात करते हैं जो सिद्धार्थ है, जो सिद्धार्थ गौतम है, उन्होंने घर का त्याग, महल का त्याग है वो किन कारणों से किया, ऐसा क्या हो गया था। अब याद कीजिए भविष्यवाणी की जो ब्राह्मणों ने की थी कि या तो एक महान राजा बनेगा और या फिर संन्यासी बनेगा। तो उस टाइम शुद्धोधन ये नहीं चाहता था, कौन पिता चाहेगा भी उसका बेटा है वो संन्यासी हो जाए, वैरागी है वो हो जाए। तो इन्होंने क्या किया, जन्म के बाद उनको सारी वो सुविधाएं दी ताकि इनके मन में कभी भी वैराग्य का भाव नहीं आए। ऋतुओं के अनुसार इनके लिए महल का निर्माण करवा दिया गया और कोई भी ऐसी चीज इनके सामने नहीं लाई गई कभी भी, ताकि उनके अंदर संन्यास की भावना जागृत हो। लेकिन कहते हैं ना, होनी को कौन टाल सकता है। और एक दिन निकल पड़े घर से बाहर उपवन में नगर की तरफ, और उन्होंने देखे उस टाइम चार दृश्य, और यही वो चार दृश्य है जिन्होंने सिद्धार्थ गौतम की लाइफ को चेंज कर दिया। और वो है, उन्होंने देखा एक बूढ़ा व्यक्ति, एक बूढ़े आदमी को देखा, एक बीमार व्यक्ति को देखा, और एक लाश यानी अर्थी को देखा, और साथ में चौथा दृश्य देखा एक संन्यासी। तो ध्यान दीजिएगा, उनतीसवें वर्ष के अंदर हम पहुंच गए हैं जहां उन्होंने पहली बार नगर का भ्रमण कर रहे थे, क्योंकि कभी इस प्रकार से उनको जाने ही नहीं दिया गया भी ताकि कोई ऐसी चीज वो देखे। लेकिन वो दिन आ गया, बूढ़ा, बीमार, लाश और संन्यासी को उन्होंने देख लिया। और देखते ही उन्होंने बूढ़ा, बीमार और लाश एक अर्थी को देखा तो उनके दिमाग में ये बात जच गई भी ये क्या है, इसका मतलब हमारा जो शरीर है ये नाशवान है और एक दिन इसका अंत हो जाएगा। धीरे धीरे मैं भी तो एक दिन मर जाऊंगा, फिर ये ये क्या चल रहा है, हम क्यों ऐसी भागम भाग करते हैं, क्यों धन के पीछे हम भागते हैं। और सन्यासी को देखकर उनके मन में यह भाव आया, भैया देखिए इस सन्यासी को, न इसको बुढ़ापे की चिंता, न बीमारी की, और न ही इसको कोई मृत्यु से कोई भय दिखाई दे रहा है। इसके चेहरे पर तो बड़ी ही शांति, एक आनंद का भाव, एक मुस्कुराहट है वो दिखाई दे रही है। तो इनको लगा भी इस लाइफ के अंदर शायद बहुत कुछ है। और यही वो दृश्य थे जिनको देखकर सिद्धार्थ गौतम के मन के अंदर संन्यास का रास्ता अपनाने की जो इच्छा है वो जागृत हो गई और उन्होंने राजसी ठाट बाट यानी महल का त्याग कर दिया और सत्य की खोज में संन्यास का रास्ता चुना। भी मुझे कुछ लोगों को, दुनिया को बताना है भी जीवन के अंदर सुखी कैसे रहा जा सकता है। अर्थात इस प्रकार से उनके मन में वैराग्य का भाव है वो जागृत हो गया। और कहां से, अपने कपिल वस्तु से वो निकल पड़े। कपिल वस्तु जो कि उस टाइम शाक्य गण की राजधानी थी, अपने महल से यहां से निकल गए और पहुंच गए कहां, राजगृह, जो कि मौर्य शासकों की उस टाइम जो राजधानी थी, वहां पर पहुंच गए। और वहां पर उन्होंने साधना ध्यान की कई विधियों की है वो खोज की। साधना ध्यान इसका मतलब होता है सांस पर कंट्रोल करने की जो प्रोसेस है। देखिए, जब हमारा जन्म होता है आप सबको पता है हम रोते हैं यानी सांस आता है, और जब हम मरते हैं तो सांस निकलता है। ये बीच का सांस लेना और सांस छोड़ना, ये बस बीच की जो घमा चौकड़ी है इसको समझना जरूरी है। ये हमारे सांसों से जुड़ी हुई है और सांसों पर कंट्रोल करना ही वही है ध्यान साधना की विधियां। सांस लेना, सांस को रोकना और फिर सांस को छोड़ना। तो इन विधियों की उन्होंने खोज की। गौतम बुद्ध ने स्टार्टिंग के अंदर क्या किया, अपने शरीर को बहुत तंग किया, कष्ट दिया। कम से कम खाना खाते थे, एक ही टाइम खाते थे, कई बार एक फल खाते थे, कई बार भूखे रहते थे। स्टार्टिंग में उनको ये लग रहा था भी शरीर को कष्ट देने से शायद मैं उस चीज को प्राप्त कर लूं जो मेरा अंतर मन प्राप्त करना चाहता है। लेकिन फिर उनको एहसास हुआ भी इस प्रकार से तो उनकी सारी ऊर्जा खत्म हो जाएगी और जब शरीर ही नहीं रहेगा तो मैं प्राप्त किसको करूंगा। और उस दिन से उन्होंने मध्य मार्ग को अपनाना स्टार्ट किया। मध्य मार्ग बीच का रास्ता, यानी शरीर को भी रखना है और इसके लिए खाना भी खाना है, और ध्यान की विधियों के माध्यम से उस परम शक्ति, उस ऊर्जा को भी प्राप्त करना है ताकि मेरे अंदर शांति का भाव आ सके, मेरे मन में किसी के प्रति द्वेष की भावना है वो नहीं आ सके, मुझे उस सच को जानना है। तो ध्यान करते करते एक दिन वो आ ही गया जब उनको आंतरिक ज्ञान, प्रज्ञा यानी समझ है वो प्राप्त हो ही गई। और वो जगह थी कौन सी, हमने अभी पढ़ा, बोध गया, पीपल के पेड़ के नीचे, पीपल के पेड़ के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। अपना पूरा पिछले जन्म का सारा कहते हैं पूरा सिस्टम उनके सामने आ गया, सब कुछ पता चल गया अभी अब क्या कर रहा हूं, आगे मुझे क्या करना है। ये पावर होती है साधना में, ध्यान में। अगर हम इसके इसकी और ऊपर की पीक पॉइंट तक अगर पहुंच जाए तो हम भी अपने पूर्व जन्म के बारे में जान सकते हैं। और इस ज्ञान की प्राप्ति के बाद ही वो जो गौतम बुद्ध है वो बुद्ध के नाम से जाने गए। और कई बार आप नाम सुनोगे, ये तथागत, बुद्ध को तथागत के नाम से भी जाना जाता है। और बाकी का जो जीवन था उन्होंने धम्म यानी धर्म और सम्यक जीवन यापन की जो शिक्षा है वो लोगों को दी। उन्होंने जिस सत्य की, जिस सत्य के मार्ग को प्राप्त करने का जो रास्ता इन्होंने ढूंढा, फिर निकल पड़े लोगों को बताने के लिए भी अब मैं लोगों के पास जाऊंगा, उपदेश दूंगा ताकि उनका जीवन भी सुखी हो सके, क्योंकि जीवन में तो दुख ही दुख है। तो इन्होंने उन दुखों का कारण ढूंढ लिया और उनसे निजात पाने का तरीका है वो भी ढूंढ लिया। तो समझ गए गृह त्याग के क्या कारण रहे थे और उन्होंने इसके लिए बाद में किस प्रकार की प्रक्रिया है वो अपनाई थी।
चलिएगा, और इसके साथ ही बात करते हैं अब बुद्ध की शिक्षाओं की। बुद्ध की शिक्षाएं बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी यहाँ notes फॉर्म में चल रहा है इनको अच्छे से समझना है, यही आपके प्यारे से notes हैं, आप इनको नोट कर सकते हैं। एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आपको बताना चाहूंगा, बुद्ध से जुड़े हुए जो तीन प्रमुख ग्रंथ हैं जिनको त्रिपिटक कहा जाता है, जिनका मतलब होता है तीन टोकरियां। एक है सुत्त पिटक, एक है विनय पिटक और एक होता है अभिधम्म पिटक। इसमें सुत्त पिटक के अंदर सामान्य जो, जो लोगों के लिए जो शिक्षाएं हैं वो दे रखी है। विनय पिटक के अंदर जो इनके प्रचारक रहे उनके लिए नियम कायदे दिए गए हैं, और अभिधम्म जो पिटक है अतिरिक्त जो भी फिलोसफी इनकी जो रही उनके बारे में इनको जो चीजें हैं वो हमें देखने को मिलती है। तो चलिए अब बात करते हैं महात्मा बुद्ध की प्रमुख शिक्षाओं की प्लस टू के सिलेबस के अकॉर्डिंग। गौतम बुद्ध, क्योंकि अब वो क्या बन गए, बुद्ध, तो इन्होंने कहा दुनिया अनित्य है और लगातार बदल रही है। यहां अनित्य का मतलब है चेंजेबल। सीधी सी बात आप शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हो भी दुनिया है वो परिवर्तनशील है, दुनिया परिवर्तनशील है, ये आत्मा विहीन है, इसमें कोई आत्मा नाम की चीज नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ भी स्थायी नहीं है, कुछ परमानेंट नहीं है, जो आज है वो हमेशा रहेगा नहीं है। बुद्ध ने क्लियर कट कर दिया, भैया कुछ भी परमानेंट नहीं है, ये दुनिया है, ये क्या है, परिवर्तनशील है, अनित्य है, रोज बदलती है, ये इसमें कोई आत्मा नाम की चीज नहीं है, कुछ भी चीज यहां स्थायी नहीं है। और इन्होंने कहा दुनिया में दुख ही दुख है, जिसका कारण है लोभ और लालच। इन्होंने कहा दुनिया में दुख है, इन्होंने दुख का कारण बताया और कारणों को पहचानने की, उसके प्रभाव की बातें हैं वो भी इन्होंने सबको बताई है। और इन्होंने कहा है कि घोर तपस्या और विषयाशक्ति, विषयाशक्ति का मतलब होता है किसी विशेष चीज में रुचि, जैसे जिसके बगैर आप नहीं रह सकते, अगर आप मोबाइल बगैर नहीं रह सकते तो वो क्या है, उस विषय के प्रति आपकी आसक्ति भी, मैं इसके बगैर नहीं रह सकता, वो मोह जो आपका है। तो घोर तपस्या और इच्छा और जो मोह है उसके बीच मध्य मार्ग अपनाकर मनुष्य दुनिया के दुखों से मुक्ति पा सकता है। ये जो बुद्ध है इन्होंने ये नहीं कहा भी आप सिर्फ तपस्या ही करें, इन्होंने कहा अगर आपको सांसारिक जीवन जी रहे हो तो तपस्या यानी ध्यान साधना और इसके साथ साथ जिन चीजों में आपको रुचि है उनके बीच का मार्ग आप अपना लीजिए, जीवन सुखी हो जाएगा। खुद पर कंट्रोल भी करना आप ध्यान की विधियों से कर सकते हो, ये शिक्षा हमें दी। और इनका मानना था भी इस समाज का निर्माण मनुष्यों ने किया है, न कि ईश्वर ने। हम हमेशा यही सोचते रहते हैं ना, ये दुनिया भगवान ने बनाई है, जबकि हम किसी ने भगवान को नहीं देखा है। जो भी भगवान के रूप, जो पिक्चर हम देखते हैं वो बनाई हुई है, बस वो हमारे माइंड के अंदर वो पैटर्न है, वो सेट है। लेकिन क्या ये दुनिया तो इंसानों ने बनाई है और व्यक्तिगत प्रयासों से हर आदमी अगर प्रयास करे तो इस सामाजिक वातावरण में बदलाव ला सकता है, अपने व्यवहार को बदल कर। और कोई आदमी अपने व्यवहार को कब बदल सकता है? जब उसको अपने खुद के बारे में ज्ञान तो प्राप्त हो भी मैं क्या हूं, मेरे अंदर क्या चल रहा है। तो सबसे पहले खुद को जानना जरूरी है। प्रॉब्लम बाहर नहीं होती, प्रॉब्लम अंदर होती है, उसको जानना जरूरी है। तो ये दुनिया, ये समाज इंसान ने बनाया है, भगवान ने यहां कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं की है। और इन्होंने कहा जन्म मृत्यु के चक्कर से मुक्ति पाना है, आत्मज्ञान प्राप्त करना है, खुद का ज्ञान, आंतरिक ज्ञान प्राप्त करना है। वही तो प्राप्त किया 35 साल की उम्र में इन्होंने। और निर्वाण यानी मोक्ष के लिए ध्यान और सम्यक कर्म की बात कही। सम्यक का मतलब होता है सामान्य लोक कल्याणकारी, यानी सबके भले के लिए काम करना, व्यक्तिगत नहीं। आप कुछ ऐसा करें भी सबका फायदा हो, भी कहीं सिर्फ आप अपना व्यक्तिगत लाभ देखते हैं तो फिर तो वही बात आ गई, लोभ और लालच। और लोभ और लालच से क्या मिलता है? सिर्फ दुख मिलता है। तो दुखों से निजात पाने के लिए ही तो ये सारी बातें बुद्ध ने हमें बताई है। तो ये बातें आपके क्लियर हो गई। इन्हीं से जुड़ी हुई कुछ बातें और देख लेते हैं, और वो है भी बुद्ध के अनुसार निर्वाण। कई बार ऐसा भी एग्जाम में एक नंबर में क्वेश्चन आ जाता है भी निर्वाण का क्या अर्थ है बुद्ध के अकॉर्डिंग। तो अहम और इच्छा को खत्म करना, सीधी सी बात, लोभ और लालच को खत्म कर देना, वही है निर्वाण। और एक लास्ट में बात कर लें भी अपने शिष्यों के लिए इन्होंने अंतिम निर्देश है वो क्या दिए, ये भी छोटे क्वेश्चन के रूप में पूछा जा सकता है। इन्होंने अपने सब जो विद्यार्थी थे इनको, इनको कहा भी तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, अपनी पहचान खुद करना, मेरे पीछे मत भागो। मैंने तो आपको ये रास्ते बता दी हैं, ध्यान की विधियां बता दी है, अपने आप को पहचानो, आपके अंदर प्रॉब्लम क्या है। यूं नहीं है भी गुरु बना लिया तो उसके पीछे पीछे घूम रहे हो। कहा जाता है ना, कोई विद्वान कहते हैं कि गुरु दो प्रकार के होते हैं। एक गुरु वो जो अपने स्टूडेंट को एनी टाइम पास ही रखता है, उसके प्रॉब्लम आई गुरुजी के पास भाग कर आ गया, फिर प्रॉब्लम आई गुरुजी उसकी सॉल्यूशन करते हैं।
ये कौन सा गुरु किस प्रकार से आप सोचते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और एक गुरु वो होता है जो रास्ता बता देता है, वो सारी बातें जो उसके पास है वो अपने चेले को दे देता है और इस और उस बात से वो पूरी दुनिया पूरे जन्म के दौरान अपने सारी प्रॉब्लम है वो सोल्व करता है। तो दो प्रकार के गुरु हो गए। तो ये वो दूसरे प्रकार के गुरु इन्होंने कह दिया, मैंने जो बताना था आपको बता दिया, अब तुम सब अपने लिए खुद अपनी ज्योति है वो बनना है, क्योंकि तुम खुद ही अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढ सकते हो। आप कैसा जीवन जीना चाहते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, कोई दूसरा इसका डिसीजन है वो नहीं कर सकता। दूसरा करेगा तो फिर दुख आएंगे, फिर दुख आएंगे तो व्याधि व्याधि, फिर हम चेहरे पर मुस्कान मुस्कुराहट आनंद वाला जीवन है वो कैसे जी पाएंगे। तो अब इस पूरी शिक्षाओं को अगर हम सरल भाषा में सरल शब्दों के अंदर बुद्ध की बातों को समझना चाहें तो समझिएगा इस कोटेशन से, अगर साफ नहीं दिखाई दे रही तो गौर से सुनिएगा कि अपनी दुर्दशा यानी दुखों के लिए दूसरों को अगर उत्तरदायी ठहराते हैं, अगर हमें कोई दुख है और उस दुख का कारण हम किसी दूसरे को बताते हैं तो इसका मतलब है हमें हमें सुधार की आवश्यकता है। गौर कीजिएगा, हमें कोई दुख है और उस दुख का कारण हम दूसरे को कह रहे हैं तो बुद्ध कहता है आपको सुधार की आवश्यकता है। और दूसरी बात आती है, अगर स्वयं को दोषी ठहराते हैं तो यह पता चलता है कि सुधार प्रारंभ हो गया है। आपको प्रॉब्लम है और हम कह रहे हैं भी नहीं, इसका कारण मैं खुद ही हूं, इसका मतलब हमारे जीवन में सुधार है वो स्टार्ट हो गया है। और तीसरी बात ये निकलती है भी किसी को भी दोषी नहीं ठहराते तो इसका मतलब सुधार पूर्ण हो गया है। हम दोष देते ही नहीं किसी को, न खुद को न दूसरों को, किसी को दोष नहीं दे रहे हैं, इसका मतलब आप में पूर्ण रूप से सुधार हो गया है, आपको ज्ञान की प्राप्ति हो गई है। तो कितनी प्यारी बात बुद्ध ने कही है। कोई भी प्रॉब्लम है, हमें क्या आदत पड़ गई है, कोई भी बात होती है हम बाहर वालों के ऊपर दोषारोपण करते हैं, उसकी वजह से ऐसा हो गया, कभी हम अंदर झांकते ही नहीं हैं। अरे हम दुख बाहर ढूंढ रहे हैं, कहीं प्रॉब्लम अपने अंदर ही तो नहीं है। ये बात जिस इंसान के समझ में आ जाती है उसकी जिंदगी वैसे ही सुखी हो जाती है। तो कितनी प्यारी बातें यहां हमें सीखने को मिल रही है। अक्सर मैं कहता हूं ना, सिर्फ प्रश्न उत्तरों के लिए हमें चीजें नहीं पढ़नी चाहिए। ठीक है, एग्जाम देंगे प्रश्न उत्तर आएंगे, लेकिन इस एजुकेशन से हमारी जिंदगी भी तो बदलनी चाहिए, इसलिए हमें इनके ऊपर अच्छे से बात है वो करनी चाहिए। याद करने की जरूरत कहाँ है, हम तो बात करेंगे और बात करेंगे तो वो सब अपने आप अंदर चला जाता है, क्योंकि बात के अंदर डर नहीं आता भूलने का।
चलिए अब बात करते हैं बुद्ध की शिक्षाओं के बाद अपना टॉपिक है बुद्ध के अनुयायी और संघ के बारे में। तो सबसे पहले तो आपको बताना चाहूं, बुद्ध के जो अनुयायी है, इनको जो मानने वाले हैं, उनके दो वर्ग रहे हैं। एक तो वो जो गृहस्थ जीवन बिताते हैं, यानी अपने परिवार के साथ रहते हैं लेकिन बुद्ध की शिक्षाओं का पालन करते हैं, और दूसरे वो होते हैं जिन्होंने घर का, परिवार का त्याग कर दिया है, यानी सन्यासी बन गए हैं और बुद्ध की शिक्षाओं का प्रचार प्रसार है वो करते हैं, जिन्हें भिक्षु कहा जाता है। तो दो प्रकार के अनुयायी रहे थे। यहां हम भिक्षुओं के बारे में जानकारी है वो प्राप्त कर रहे हैं अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो संघ, तो बुद्ध ने क्या किया, अपने शिष्यों के लिए एक संघ की स्थापना की। जो भी उनकी शिक्षाओं को मानने वाले थे, जिन्होंने घर का परित्याग कर दिया था, तो जगह-जगह उन उपदेशों को, संदेशों को पहुंचाने के लिए एक संघ की स्थापना कर दी। संघ है वो बौद्ध भिक्षुओं की एक ऐसी संस्था थी जो धम्म के शिक्षक बन गए थे। धम्म, यहां सिर्फ धर्म शब्द नहीं बात कर रहे हम, धम्म की बात कर रहे हैं। धम्म जिसके अंदर नैतिकता की बात होती है। जब हमारे अंदर हम ये कहें भी लोभ और लालच नहीं हो, सदाचारण की, अच्छे आचरण की जो बातें आती है वो धम्म। और जब हमने अशोक को पढ़ा था तो याद आ रहा होगा, तब हमने कहा था उन्होंने धम्म का प्रचार किया, क्योंकि अशोक ने जो बौद्ध धर्म है वो ग्रहण कर लिया था और कलिंग युद्ध के बाद उसकी पूरी लाइफ है वो चेंज है वो हो गई थी। और जब महात्मा बुद्ध थे उस टाइम की बात करें तो उनके जो पिता बिंदुसार, जो बिंबिसार थे, वो इन्हीं के टाइम पीरियड में थे। तो संघ है वो बौद्ध भिक्षुओं की एक ऐसी संस्था थी जो धम्म के शिक्षक बन गए थे, प्रचार प्रसार करते थे और ये एक सादा जीवन है वो बिताते थे। शुरू के अंदर क्या हुआ, संघ बहुत सालों तक केवल पुरुष ही संघ में शामिल हो सकते थे, लेकिन उसके बाद में जो काफी जब निर्वाण को प्राप्त होने वाले थे, उनसे कुछ टाइम पहले उनके प्रिय शिष्य रहे आनंद बुद्ध के, तो उन्होंने रिक्वेस्ट की भी महिलाओं को भी इसमें जोड़ना चाहिए। क्यों ये रिक्वेस्ट इसलिए आई क्योंकि आनंद ने देखा था भी उनकी जो सौतेली माता थी, यानी जो मौसी थी गौतमी, वो भी जुड़ना चाह रही थी, इनकी पत्नी यशोधरा है वो भी इनसे जुड़ना चाहती थी, इन संघ से, वो भी इनसे काफी प्रभावित हो गई थी इनकी शिक्षाओं से। तो बाद में उनके प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर महिलाओं को संघ में आने की अनुमति है वो मिल गई थी और उनकी सौतेली माता यानी प्रजापति गौतमी जो थी वो संघ में आने वाली पहली भिक्षुणी थी। और ये महिलाएं भी संघ के अंदर धम्म की उपदेशिकाएं हैं वो बन गई थी। और पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए अलग-अलग प्रकार के जो नियम हैं वो संघ के अंदर डिसाइड है वो किए गए थे बुद्ध के द्वारा।
तो ये हो गई संघ से जुड़ी हुई बातें। कुछ एक दो बातें और देख लेते हैं इन्हीं से जुड़ी हुई। और आगे चलकर ये जो महिलाएं थी ये बनी थेरी। थेरी तो यहां एक छोटा क्वेश्चन बन जाता है भी थेरी क्या है, इसका अर्थ क्या है। ऐसी महिलाएं जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया हो उनको थेरी कहा गया था। तो जैसे ज्ञान प्राप्त किया, जो गौतम बुद्ध, गौतम सिद्धार्थ जो थे वो क्या बन गए, बुद्ध बन गए। और थेरी, और जिन महिलाओं ने निर्वाण मोक्ष प्राप्त कर लिया हो उनको आगे चलकर फिर थेरी कहा जाता था। संघ की सबसे बड़ी खासियत थी भी इसके अंदर सभी को समान रूप से दर्जा प्राप्त था, कोई छोटा बड़ा है वो इसके अंदर नहीं था। संघ की संचालन पद्धति का कई बार क्वेश्चन बोर्ड में आया है कि संघ की संचालन पद्धति है वो किस पर आधारित थी, तो गणों और संघ की जो परंपराएं थी उनके ऊपर आधारित थी। और इसके अंदर कोई भी डिसीजन लेना होता था तो आपसी बातचीत से लिया जाता था, और फिर भी कभी कोई सहमति नहीं बन पाती थी बाई चांस, तो मतदान से निर्णय है वो ले लिया जाता था। तो ये हो गई संघ से जुड़ा हुआ एक प्यारा सा अपना टॉपिक हो गया। चलिए अब बात करते हैं चलते चलते भी बौद्ध धर्म के तेजी से प्रसार होने के क्या कारण थे। कई बार बोर्ड में आ जाता है दो कारण बताइए, तीन कारण बताइए। तो आप अगर समझ आपके अंदर ये आ गई है भी बौद्ध धर्म वास्तव में क्या चीज थी, तो आप बहुत इजीली इसका आंसर है वो अपने आप भी दे सकते हो। क्योंकि उस टाइम लोग जो समकालीन जो धार्मिक परंपराएं चल रही थी बौद्ध की शिक्षाओं के अलावा, उनसे असंतुष्ट थे। और उस समय तेजी से हो रहे सामाजिक बदलाव है वो उलझन पैदा कर रहे थे। अब क्या चेंज आ रहा था, डेवलपमेंट आ रहा था, तो लोगों की सोच है वो चेंज हो रही थी, तो वो कुछ बदलाव चाहते थे पुराने सिस्टम के अंदर, लेकिन पुराना जो सिस्टम चल रहा था उसमें बदलाव हो नहीं रहा था, तो सब इनकी तरफ आकर्षित होने लगे, क्योंकि यहां पर तर्क की बात है वो होती थी। बौद्ध धर्म ने जन्म पर आधारित वर्ण व्यवस्था का विरोध किया था और सामाजिक समानता के ऊपर जोर दिया था। सब समान है, कोई ऊंचा नीचा छोटा मोटा नहीं होता। और इन्होंने अच्छे आचरण और मूल्य को महत्व दिया था। और महिला और पुरुष है वो इस धर्म की ओर यानी संप्रदाय की ओर, बुद्ध की शिक्षाओं की ओर, बुद्ध के विचारों की तरफ है वो आकर्षित हुए हैं। बौद्ध धर्म ने कमजोर लोगों के प्रति दया और मित्रता के भाव को महत्व है वो दिया था। लोगों की जो भाषा थी, आम लोगों की भाषा उस टाइम पाली थी, अपने उपदेश इन्होंने पाली भाषा में ही दिए थे ताकि लोगों को इजीली अपनी बात है वो समझ में आ जाए। तो ये शिक्षक का एक बड़ा धर्म होता है, जिस भी क्षेत्र में पढ़ाता है, कोई काम करता है, तो वहां की लैंग्वेज के हिसाब से अगर अपनी बात समझाएगा तो इजीली वो चीजें हैं वो क्लियर हो जाती है।
और इससे जुड़ी हुई कई कहानियां भी आपने पढ़ी होगी। जैसे एक महिला इनके पास एक अपने बेटे की डेड बॉडी इनके सामने लेकर आती है कि आप तो बड़े महान संत हो, मेरे बेटे को आप जिंदा कर दीजिए। तो आपको पता है वो तो तर्क वितर्क के हिसाब से अपनी बातें समझाते थे। तो उन्होंने कहा ठीक है माता, मैं आपके बेटे को जिंदा कर देता हूं, आप मेरा एक छोटा सा काम कर दीजिए। उन्होंने कहा क्या है, मैं कर दूंगा, बस मेरे बेटे को आप जिंदा कर दें। आप किसी ऐसे घर से मुझे भिक्षा लाकर दे दीजिएगा जिसके घर पर किसी की कभी भी मृत्यु नहीं हुई हो। अब पता था उसको भी ये तो संभव नहीं है, तो उन्होंने कहा अगर जन्म हुआ है तो मृत्यु अवश्यम भावी है। तो तर्क से अपनी बात है वो समझाते थे। और इन्होंने मध्य मार्ग का रास्ता है वो भी बताया था। इन्होंने ये नहीं कहा भी आप हार्डली पहले संन्यास के लिए इतनी घोर तपस्या करो भी शरीर को ही परेशान करो। हालांकि याद कीजिए बुद्ध ने स्टार्टिंग में खुद शरीर को तंग किया, लेकिन जब उनको एहसास हुआ भी ये कोई बेनिफिशियल बात नहीं है तो उन्होंने बीच का रास्ता है वो चुना। ये इसकी बहुत खासियत है। तो समझेंगे आप, इन बातों की वजह से ही बौद्ध धर्म है वो तेजी से प्रसारित हुआ। दुर्भाग्य ये रहा है वर्तमान में भी भारत वालों ने जिसका जहां पर इस धर्म का, इस संप्रदाय का, इस विचारों का जन्म हुआ, उन्होंने भुला दिया है। तो कहीं ना कहीं हमें सोचने की आवश्यकता है। बहुत ही वैज्ञानिक और तर्क के ऊपर आधारित ये धर्म है। तो ये हो गए इसके तेजी से प्रसार के कारण। अच्छे से क्लियर हो रहे हैं ना सब चीजें। तो अब बारी है किस बात की, आपके प्रश्न की। अब तक हमने जो कहानी समझी है उसके प्रश्न का जवाब भी तो आपको देना है। तो ये लीजिए आपका प्रश्न, कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से यानी गौतम बुद्ध या सिद्धार्थ गौतम से संबंधित नहीं है? इन चारों में से कौन सा नहीं है, उसका जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर देंगे। तो चलिए बौद्ध धर्म से जुड़े हुए ही कुछ टॉपिक और है, उनको अगले वीडियो सेशन में लेंगे, क्योंकि आपको मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था इस चैप्टर के अंदर हम बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण चीजों को अच्छे से क्लियर है वो करेंगे। आनंद आ गया होगा और आनंद ही है गौतम बुद्ध का, महात्मा बुद्ध का प्रिय शिष्य। चलिएगा फिर मिलते हैं, तब तक जय हिंद, जय भारत।